Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 15.1 से क्वेश्चन नंबर 8 करेंगे। रेफर टू क्वेश्चन 2 एक्सरसाइज 14.2। ये क्वेश्चन आपको रेफरेंस देता है एक्सरसाइज 14.2 के क्वेश्चन नंबर 2 का। क्वेश्चन नंबर 2 देख लेते हैं पहले, ये मैंने निकाल के रखा हुआ है। The distance in kilometre of 40 engineers from their residence to their place of work were found as follows. 40 engineers का घर से लेकर और उनके काम करने की जगह तक के बीच में जो डिफ-, जो डिस्टेंस है ना, वो दे रखा है। जैसे पहला इंजीनियर अपने घर से और उसके जो काम करने की जगह है उसके बीच में 5 किलोमीटर का डिस्टेंस है। ऐसे 40 इंजीनियर्स का ये डिस्टेंस दे रखा है। What is the empirical probability that an engineer lives? आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है कि जो ये एम्पिरिकल प्रोबेबिलिटी मीन्स कि अगर अब किसी इंजीनियर को चूज किया जाए तो ये क्या प्रोबेबिलिटी होगी। ये तीन प्रोबेबिलिटीज आपको निकालनी है। नंबर 1 पे है less than 7 kilometre from her place of work, कि वो जो इंजीनियर होगा उसके घर और उसके काम करने की जगह के बीच में डिफ-, जो डिस्टेंस होगा वो लेस देन 7 किलोमीटर होगा। तो हम यहाँ ये देखेंगे कि इन 40 इंजीनियर्स के जो डिस्टेंस है वो 7 से कम कितनी बार यहाँ पर है। ये जो दे रखे हैं ना आपको नंबर्स, तो गिनते हैं इनको, 7 से कम लेना है हमें, यानी कि 7 को भी नहीं लेना है, हम 6 तक लेंगे सिर्फ। तो ये 5 है, ये 7 से छोटा है, ये 3 भी छोटा है। आगे चलता हूं मैं तो यहाँ पे ये 2 है, इससे छोटा है, और 7 7 इनको तो लेंगे नहीं हम, 3 को लेंगे, 5 को लेंगे, आगे यहाँ 3 को ले लेंगे और फिर यहाँ पे 2 को ले लेंगे, यहाँ इस 6 को ले लेंगे क्योंकि ये 7 से कम है, और यहाँ पर इस 6 को ले लेंगे। अब गिनता हूँ 1 2 3 4 5 6 7 8 9, तो ये वैल्यू आती है 9, यानी 9 इंजीनियर्स ऐसे हैं इस टेबल के अंदर जो 7 किलोमीटर से कम डिस्टेंस पर रहते हैं। तो एम्पेरिकल प्रोबेबिलिटी हो जाएगी उस इंजीनियर की जो अगर अब रैंडमली हम चूज करेंगे कि वो जो इंजीनियर है वो लेस देन 7 किलोमीटर के दायरे में होगा, ऐसे नाइन अपॉन फोर्टी हो जाएगा। तो इवेंट का नाम यहाँ पे होगा प्रोबेबिलिटी, जो एग्जैक्ट यहाँ पे लिखा है वही लिखना है आपको। Probability an engineer lives less than 7 kilometre from her place of work, ये तो हो गया इवेंट का नाम। अब क्योंकि यहाँ लेस देन 7 किलोमीटर की बात चल रही है तो ऊपर हम यही लिखेंगे number of engineers lives less than 7 kilometre from her place of work. ऐसे इंजीनियर्स की गिनती जो 7 किलोमीटर से कम डिस्टेंस पर रहते हैं। और यहाँ मैंने ऐसी वैल्यू जो निकाली है ये 9 आए हैं, 9 इंजीनियर्स हैं।
और टोटल इंजीनियर्स यहाँ पे 40 है तो नीचे 40 आ जाएगा। जो टोटल आउटकम्स होते हैं, यहाँ टोटल आउटकम क्या होगा? टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर्स होगा, तो नाइन अपॉन फोर्टी वैल्यू आ गई है। अब ये कट तो किसी से रहा नहीं है, तो यही इसकी फाइनल प्रोबेबिलिटी है। नंबर टू इवेंट देखते हैं, मोर देन और इक्वल टू सेवन किलोमीटर, यानी सात किलोमीटर और सात किलोमीटर से ज्यादा from her place of work. ऐसे इंजीनियर यहां हम देखेंगे जो सात किलोमीटर पे रहते हो या सात किलोमीटर से ज्यादा डिस्टेंस हो उनका। अब देखिए सात से कम हम निकाल चुके हैं, यहां पे नाइन है, और सात और सात से ज्यादा कितने होंगे? जब टोटल ये फोर्टी है, जब टोटल फोर्टी है उसमें से नाइन इंजीनियर्स ऐसे हैं जो सेवन किलोमीटर से कम डिस्टेंस पे रहते हैं, तो बाकी के सेवन या उससे ज्यादा पे रहते होंगे, तो बाकी के कितने हो गए यहाँ पे थर्टी वन हो गए। आपको काउंट करने की जरूरत भी नहीं है, आप डायरेक्ट लिख सकते हैं। तो प्रोबेबिलिटी इसकी जो हो जाएगी वो थर्टी वन अपॉन फोर्टी हो जाएगी। इवेंट पे ध्यान दीजिए, प्रोबेबिलिटी ऐसे पी लिखेंगे बाहर और अंदर हम इवेंट का नाम लिखेंगे, एग्जैक्टली जो यहाँ पे लिखा हुआ है। हम लिखेंगे an engineer lives more than और equal to seven kilometre from her place of work, ये इवेंट का नाम हो गया। अब जो इससे रिलेटेड जो फेवरेबल आउटकम है वो हम ऊपर लिखते हैं, तो फेवरेबल आउटकम यहां वो गिनती होगी, उन इंजीनियर्स की काउंटिंग होगी जो सेवन किलोमीटर या उससे ज्यादा डिस्टेंस पर रहते हैं। तो number of engineers lives more than और equal to seven kilometre from her place of work, ये ऊपर लिया जाएगा और नीचे टोटल आउटकम लिया जाता है। यहां पे टोटल आउटकम आपका फोर्टी है, टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर्स। ये वैल्यू भी किसी से कट नहीं रही है तो ये एज इट इज रहेगी, यही इसकी फाइनल प्रोबेबिलिटी है। थर्ड पे आते हैं, within half kilometre from her place of work. अब हाफ किलोमीटर पूछा है ना, हम यहां पे ये देखेंगे ये 40 इंजीनियर्स का जो डिस्टेंस दे रखा है कि इसमें हाफ किलोमीटर के कितने हैं। तो जब मैं देखता हूं तो हाफ किलोमीटर का तो यहां पे कोई भी नहीं है, जब कोई है ही नहीं तो वैल्यू क्या होगी, जीरो होगी। और टोटल आउटकम क्या है, ये 40 है, तो जीरो बाय फोर्टी इसकी प्रोबेबिलिटी होगी, तो आंसर फाइनली जीरो ही आएगा। यहाँ ऑलरेडी मैंने सारा लिखा हुआ है, ये इवेंट का नाम है probability. An engineer lives within half kilometre from her place of work, ये इवेंट का नाम हो गया। तो हाफ किलोमीटर की पूछी है तो उन इंजीनियर्स की काउंटिंग को यहां एंटर करेंगे ऊपर की तरफ जो हाफ किलोमीटर में रहते हैं। तो लैंग्वेज में लिखेंगे number of engineers lives within half kilometre from her place of work, और ये जो गिनती है ये जीरो है। नीचे टोटल आउटकम लिया जाता है, यहाँ टोटल आउटकम आपका टोटल नंबर ऑफ इंजीनियर्स ही होगा। जब इसे सॉल्व करेंगे तो ये जीरो आ गया, ये इसकी प्रोबेबिलिटी हो गई। क्वेश्चन खत्म। तो इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।